Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे networking class 10 code 165 के लिए, जिसमें आज हम कुछ टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस करेंगे। उसमें सबसे पहले हम समझेंगे कि हमारा नेटवर्क होता क्या है। अगर आपको नेटवर्क समझ में आ जाता है तो फिर आपको कंप्यूटर नेटवर्क बड़े आसानी से समझ में आएगा। इसीलिए हम सबसे पहले देखेंगे कि हमारा नेटवर्क होता क्या है, फिर उसके बाद हम लोग जानेंगे कि कंप्यूटर नेटवर्क्स हमारे क्या है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कंप्यूटर नेटवर्क के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हैं, फर्स्ट कंप्यूटर नेटवर्क हमारा क्या है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कंप्यूटर नेटवर्क के कंपोनेंट्स के बारे में, जैसे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हमारा क्या होता है, वेब ब्राउजर्स हमारे क्या होते हैं, वेबसाइट वेब पेजेस क्या होते हैं, यूआरएल का क्या काम होता है। इन सारे टॉपिक्स के बारे में आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हम नेटवर्क की बात करें कि नेटवर्क हमारा होता क्या है, तो नेटवर्क का मतलब होता है group of people, group of things या ग्रुप ऑफ डिवाइसेस। किसी भी चीज़ का ग्रुप, चाहे वो ग्रुप आपका इंसानों का हो, चाहे वो ग्रुप आपका किसी चीज़ का हो, चाहे वो ग्रुप आपके डिवाइसेस का हो, उस ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, नेटवर्क बोलते हैं। छोटा सा एग्जाम्पल अगर हम आपको दें, सपोज कीजिए आप अपने घर में हैं, है ना, और आप अपने सिस्टम मतलब आप अपने कंप्यूटर के साथ कुछ डिवाइसेस कनेक्ट किए हैं। जैसे आप अपना हेडफोन कनेक्ट किए हुए हैं, आप एक स्पीकर कनेक्ट किए हुए हैं, या आप एक ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट किए हुए हैं। ये सारा कनेक्टिविटी जो बन रहा है वो एक नेटवर्क बन रहा है। उसी कनेक्टिविटी को हम क्या बोलते हैं, उसी ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, नेटवर्क बोलते हैं। तो आई होप नेटवर्क आपको समझ आया होगा। अब हम जानते हैं कि हमारा कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है। A computer network is a set of computer devices connected together for the purpose of sharing information और रिसोर्सेज। कंप्यूटर नेटवर्क हमारा क्या होता है, सेट ऑफ कंप्यूटर या डिवाइसेस होता है जो आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं और उनका काम क्या होता है, कुछ इंफॉर्मेशन या रिसोर्सेज को आपस में शेयर करना। जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया था कि आपके सिस्टम से अगर कुछ चीज़ें कनेक्ट है तो क्या हो रही हैं, आपस में रिसोर्सेज शेयर कर रही हैं। मान लीजिए आपके कंप्यूटर से आप स्पीकर कनेक्ट किए हुए हैं, तो आप क्या कर रहे हैं कि उससे गाना बजा रहे हैं या फिर कोई वीडियो देख रहे हैं, तो ये क्या हो रहा है, इंफॉर्मेशन का शेयरिंग हो रहा है। तो इसी कनेक्टिविटी को हम क्या बोलते हैं, इसी सेट ऑफ कंप्यूटर या डिवाइसेस को हम क्या बोलते हैं, कंप्यूटर नेटवर्क बोलते हैं। अगर हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो कंप्यूटर के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जैसे शेयरिंग इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन शेयर का मतलब क्या होता है कि जो डिवाइसेस आपस में कनेक्टेड है वो कुछ न कुछ इंफॉर्मेशन या कुछ न कुछ रिसोर्सेज आपस में शेयर कर रहे हैं।
दूसरा क्या है हमारा कम्युनिकेशन। ऑब्वियस सी बात है, नेटवर्क के थ्रू या कंप्यूटर नेटवर्क के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं, है ना। अगर आप मान लीजिए एक दोस्त आपका दुबई में है और आप दिल्ली में हैं और आप दोनों आपस में क्या करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं, फाइल शेयर करना चाहते हैं, तो आप नेटवर्क के मदद से ही क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो कम्युनिकेशन भी हमारा क्या है, एक कंप्यूटर नेटवर्क का कैरेक्टरिस्टिक्स है। उसके बाद हमारा शेयरिंग रिसोर्सेज। आप रिसोर्सेज शेयर कर सकते हैं। रिसोर्सेज इन द सेंस, अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट शेयर करना है, अगर आपका दोस्त एक लोकेशन पे से दूसरे लोकेशन पे है, मतलब आप दोनों का लोकेशन क्या है, डिफरेंट है, और आप चाह रहे हैं कि आप रिसोर्स कुछ शेयर करें, कुछ फाइल शेयर करें, कुछ डॉक्यूमेंट शेयर करें, तो आप नेटवर्क या कंप्यूटर नेटवर्क के मदद से शेयर कर सकते हैं। उसके बाद क्या हमारा फ्लेक्सिबल एक्सेस है, आप आसानी के साथ क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर नेटवर्क को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट होता है कंप्यूटर नेटवर्क का। अगर हम पहले कंप्यूटर नेटवर्क की बात करें तो हमारा पहला कंप्यूटर नेटवर्क है आरपानेट, जिसको डेवलप किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। किसके द्वारा? यूएस का डिफेंस आर्मी था, उसने इसको डेवलप किया था, जिसका नाम पड़ा था आरपानेट। डेवलप किसने किया था? वेंट सर्फ ने डेवलप किया था, इसीलिए हम वेंट सर्फ को क्या बोलते हैं, फादर ऑफ इंटरनेट भी बोलते हैं। अब आरपानेट की फुल फॉर्म की बात करें हम तो ए का मतलब होता है एडवांस, आर का मतलब होता है रिसर्च, पी का मतलब होता है प्रोजेक्ट, ए का मतलब होता है एजेंसी और एन ई टी का मतलब होता है नेटवर्क। तो एग्जाम में अगर पूछे आपसे कि what is the full form of ARPANET, तो आप क्या लिखेंगे, advance research project agency network. अगर पूछता है डेवलप किसने किया था तो वेंट सर्फ ने किया था। अगर पूछेगा कब डेवलप किया था तो 1969 में डेवलप किया किया गया था, राइट। तो ये हमारा पहला नेटवर्क था। तो हमेशा याद रखिएगा आप कि पहला नेटवर्क हमारा कौन सा था, आरपानेट था। आगे चलते हैं हम लोग कुछ टाइप्स देखते हैं नेटवर्क का, ज़्यादा इसको एलोबरेट नहीं करेंगे, बस आपको बेसिक बेसिक समझाएंगे कि हमारा नेटवर्क का टाइप्स क्या क्या होता है। सबसे पहला होता है हमारा पर्सनल एरिया नेटवर्क। अगर हम पर्सनल एरिया नेटवर्क की बात करें, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में पैन बोलते हैं, पर्सनल एरिया नेटवर्क में जो भी नेटवर्क है जो आपने खुद से डिजाइन किया है, है ना। सपोज करो आपने एक घर में एक नेटवर्क डिजाइन किया है जिसमें आप अपने कंप्यूटर के साथ कुछ डिवाइसेस को कनेक्ट किए हुए हैं, वैसे नेटवर्क को हम क्या बोलते हैं, पैन बोलते हैं, पर्सनल एरिया नेटवर्क बोलते हैं। दूसरे टाइप का जो नेटवर्क होता है हमारा वो होता है लैन, जिसको हम बोलते हैं local area network. Local area network में क्या होता है कि जो आपके नेटवर्क कंपोनेंट्स हैं वो एक स्मॉल एरिया के लिए आपस में कनेक्टेड होते हैं, जिसके रेंज होता है आपका 10 मीटर से लेके 1000 मीटर के अंदर में। जैसे मान लीजिए कोई बिल्डिंग है या फिर कोई ऑफिस है या स्कूल है, उसमें जो नेटवर्क का जो हमारा ग्रुप ऑफ नेटवर्क्स है या फिर नेटवर्क डिज़ाइन है, उसी नेटवर्क को हम क्या बोलते हैं, लैन बोलते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क बोलते हैं।
थर्ड टाइप का हमारा होता है मैन, जिसको हम बोलते हैं मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। इस नेटवर्क में क्या होता है, जो हमारा ग्रुप ऑफ नेटवर्क्स है या ग्रुप ऑफ लैन्स है ना, जो छोटे-छोटे लैन है हमारे, वो आपस में क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। सपोज करो आपका दो स्कूल है, एक स्कूल आपका एक लोकेशन पे है, दूसरा स्कूल आपका दूसरा लोकेशन पे है। दोनों जो लोकेशन पे हमारा स्कूल है, दोनों का अलग-अलग लोकल एरिया नेटवर्क है। अगर आप उस दोनों लोकल एरिया नेटवर्क को आपस में कनेक्ट कर देते हैं तब जो नेटवर्क फॉर्म होता है, that network is known as metropolitan area network. Fourth type है हमारा वैन, जिसको हम बोलते हैं wide area network. Wide area network के में क्या होता है कि जो हमारा लार्ज एरिया के लिए अगर हमारा कनेक्टेड है एक दूसरे से, तो वैसे नेटवर्क को हम क्या बोलते हैं, वैन बोलते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क बोलते हैं। जिसके रेंज की हम बात करें तो आपको लगभग 10 लाख किलोमीटर तक उसका रेंज होता है, है ना। मल्टीपल कंट्री में अगर कनेक्टिविटी है तो हमारा क्या होता है, वैन होता है। सपोज करो एक नेटवर्क इंडिया में है, दूसरा नेटवर्क आपका यूएसए में है और तीसरा नेटवर्क आपका मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया में है। अगर ये तीनों नेटवर्क एक साथ आपस में कनेक्टेड है तब जो नेटवर्क फॉर्म होता है उसी नेटवर्क को हम क्या बोलते हैं, वैन बोलते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क बोलते हैं। ये तो बात हो गई नेटवर्क की और नेटवर्क के टाइप्स की। अब बात आती है कि हमारा इंटरनेट क्या होता है। Internet is the large interconnected network और network of network. Network of network को ही हम क्या बोलते हैं, इंटरनेट बोलते हैं। या लार्ज कनेक्शन होगा अगर हमारे नेटवर्क का आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है तो उसी को हम क्या बोलते हैं, इंटरनेट बोलते हैं। Internet is a world wide global system of interconnected computer network. हमारा इंटरनेट क्या है, ग्लोबली अगर हमारा जो कंप्यूटर नेटवर्क है आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है तब जो नेटवर्क फॉर्म होता है उसी नेटवर्क को हम क्या बोलते हैं, इंटरनेट बोलते हैं। या फिर दूसरे लैंग्वेज में हम क्या बोल सकते हैं, internet is a network of network that is use to interconnect different type of computer all over the world. Internet क्या हमारा नेटवर्क ऑफ नेटवर्क है जिसका यूज किया जाता है हमारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंप्यूटर को एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए। या फिर आप पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में कि लार्ज नेटवर्क हमारा क्या होता है, तो आप बता सकते हैं वहाँ पे जो हमारा इंटरनेट होता है वही हमारा सबसे लार्ज नेटवर्क होता है। आगे चलते हैं हम लोग और जानते हैं कि हमारे कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं इंटरनेट के। इंटरनेट के कंपोनेंट्स की बात करें तो सबसे पहला हमारा होता है आईएसपी, जिसको हम बोलते हैं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर।
ISP is a company that provides internet access to companies, families और मोबाइल यूज़र। ISP क्या हमारा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, मतलब जो आपको इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड कर रहा है उसी को हम क्या बोलते हैं, ISP बोलते हैं। जो क्या कर सकता है, मोबाइल यूज़र्स को, कंपनीज को, फैमिलीज को, इन सारे को क्या करता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करता है। ऐसे कंपनी के एग्जाम्पल्स हैं आपका, जैसे AT&T लैब्स है हमारे, वेरिजॉन है हमारे, कॉमकास्ट है, ETC, ये हमारे ISP कंपनियां हैं। दूसरा कंपोनेंट होता है हमारा web browser. A web browser is a browser is an application used to access and view websites. ये क्या है, हमारा एक एप्लीकेशन है जिससे हम क्या कर सकते हैं, किसी भी वेबसाइट को या एप्लीकेशन को व्यू कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल पे आपका गूगल क्रोम है, माइक्रोसॉफ्ट है, ओपेरा है, ये सारे हमारे क्या हैं, वेब ब्राउजर्स के एग्जांपल हैं। अगर आपको वेबसाइट्स को व्यू करना है, उसके कंटेंट्स को रीड करना है, तो आपको क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, वेब ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ेगी। थर्ड है हमारा वेबसाइट। लेकिन वेबसाइट से पहले हम ये जान लेते हैं कि वेब पेजेस हमारा क्या होता है। Single page which contain some information. Web pages क्या होता है, हमारा सिंगल पेज होता है जो कुछ इंफॉर्मेशन कंटेन करता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, वेब पेजेस बोलते हैं। और इसी पेज के कलेक्शन को हम क्या बोलते हैं, वेबसाइट्स बोलते हैं। अगर कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस है तब जो आपका वेबसाइट बनता है, है ना। जब हम बहुत सारे वेब पेजेस को आपस में एक साथ कनेक्ट कर देते हैं तब जाके हमारा क्या बनता है, वेबसाइट बनता है। A website consist of many web pages linked together under a common domain. हमारा वेबसाइट क्या है, जो कि बहुत सारे वेब पेजेस को आपस में एक दूसरे से कनेक्ट करता है एक कॉमन डोमेन पे। अब अगला टर्म आता है हमारा कि यूआरएल क्या होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूआरएल का फुल फॉर्म होता है uniform resource locator. To access a website और a web document, a client supplies a unique universal identifier. अगर आपको कोई भी वेबसाइट या कोई डॉक्यूमेंट को एक्सेस करना है तो जो आप हैं वो क्या करेंगे, आप इसको एक यूनिक आइडेंटिफायर देंगे। हर वेबसाइट का, हर वेब पेजेस का एक क्या होता है, यूनिक आइडेंटिफायर होता है, जिसके थ्रू आप उसके कंटेंट को एक्सेस करते हैं। अब यूआरएल के अंदर में बहुत सारी चीज़ें आती है, जैसे सबसे पहले हम लिखते हैं HTTPS। ये हमारा क्या होता है, प्रोटोकॉल होता है। प्रोटोकॉल का मतलब होता है set of rules. Set of rules मतलब मान लीजिए आप एक स्कूल में पढ़ रहे हैं, वहाँ के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है कि आपको पूरा ड्रेस पहन के आना है, आपको सबसे पहले क्लास में इंटर करने के बाद जो भी सर या मैडम है उसको आपको क्या करना है, सुबह में गुड मॉर्निंग बोलना है, या बहुत सारे रूल होते हैं कि आपको गेम नहीं खेलता है या 15 मिनट का ब्रेक है तो आप 15 ही मिनट बाहर जा सकते हैं। तो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जो कि आपको फॉलो करना ज़रूरी होता है। इसी तरह से इंटरनेट की दुनिया में भी कुछ रूल्स होते हैं, उन रूल्स को हम क्या बोलते हैं, प्रोटोकॉल बोलते हैं।
एच टी टी पी का फुल फॉर्म होता है हमारा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अब दो तरह का एच टी टी पी होता है, हम आगे आपको बताएंगे, अभी बता देते हैं। एक होता है एच टी टी पी और एक होता है एच टी टी पी एस। जिसमें एस लगा हुआ है वो आपका सिक्योर टाइप का है हमारा प्रोटोकॉल, जिसमें एस नहीं लगा हुआ हमारा सिक्योर टाइप का प्रोटोकॉल नहीं है। अगर हम और अच्छे से इसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद आप देखते हुए लिखा होगा W W W. W W W का मतलब होता है वर्ल्ड वाइड वेब। इसका मतलब होता है interconnected system of public web pages access through internet. ये क्या होता है, जो हमारे पब्लिक वेब पेजेस हैं उसका कनेक्शन हो-, कनेक्शन होता है, जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, इंटरनेट के थ्रू उसको एक्सेस कर सकते हैं। उसके बाद आपको सर्च इंजन का नाम है, जैसे मैंने यहाँ गूगल लिखा है, ये हमारा होता है search engine. Software program that helps people to find information online. ये हमारा क्या होता है, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है जो लोगों को मदद करता है कि आप ऑनलाइन इंफॉर्मेशन को कैसे फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद आप देख रहे देख रहे हैं लिखा है डॉट कॉम, या कहीं आप देखते होंगे डॉट इन लिखा हुआ है, कहीं पर देखते होंगे डॉट ओ आर जी लिखा हुआ है। तो ये बेसिकली हमारा होता है डोमेन। डोमेन का मतलब होता है extension of the web pages या वेबसाइट्स। हमारा जो वेबसाइट है उसके एक्सटेंशन को हम क्या बोलते हैं, डोमेन बोलते हैं। डोमेन अब अलग-अलग होता है। डॉट कॉम लिखा है तो उसका मतलब है कि हमारा कॉमर्शियल टाइप का है। डॉट ओ आर जी लिखा होता है उसका मतलब होता है ऑर्गेनाइजेशन टाइप का है। डॉट इन मतलब इंडिया, डॉट यू के लिखा हुआ है तो यूनाइटेड किंगडम। इस टाइप से हमारे डोमेन को इंडिकेट किया जाता है। तो ये टॉपिक थे जिसमें मैंने आपको बताया कि नेटवर्क हमारा क्या होता है, कंप्यूटर नेटवर्क, फर्स्ट नेटवर्क हमारा क्या है, नेटवर्क टाइप्स के बारे में मैंने थोड़ा सा डिस्कस किया, इंटरनेट और कंपोनेंट्स ऑफ इंटरनेट के बारे में आपको बताया। आई होप आपको वीडियो समझ आया होगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में इसके कुछ और टॉपिक्स हैं, जैसे इंटरनेट के टर्मोलॉजीज के बारे में देखेंगे, उसके बाद हम लोग वो डब्ल्यू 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 के बारे में देखेंगे, वर्ल्ड वाइड वेब जिसको डब्ल्यू थ्री भी बोलते हैं। इन दो टॉपिक के बारे में अगले वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।